Hello दोस्तों, मैं हूं अर्चना और स्वागत करती हूं आप सभी का आपके अपने चैनल Home Style Cooking में। तो आज हम बनाएंगे ब्रेड custard की रेसिपी और इस 2 in 1 recipe को बनाना बहुत ही आसान है। कम समय में, कम खर्च में, कम इंग्रेडिएंट्स में बहुत ही आसानी से बना सकते हैं। आप जब भी कुछ मीठा खाने का मन हो तो आप इसे बना सकते हैं। और मैंने इसे 2 in 1 recipe क्यों कहा, ये तो आप पूरा रेसिपी देखेंगे तो आपको पता चल ही जाएगा। तो चलिए देखते हैं इसे बनाते कैसे हैं। तो रेसिपी को पूरा देखिए, पसंद आ जाए तो लाइक शेयर कीजिएगा। चैनल पे न्यू है तो सब्सक्राइब कर लीजिएगा, साथ ही नोटिफिकेशन बेल को दबाकर ऑल पे सेट कर लीजिएगा, जिससे कि मेरी आने वाली लेटेस्ट वीडियो आप तक सबसे पहले पहुंचे। तो इस रेसिपी को बनाने के लिए सबसे पहले हमें चाहिए दूध। यहाँ पर मैंने लिया है 1 लीटर दूध। तो सबसे पहले दूध को हमें उबाल लेना है। तो फ्लेम को ऑन कर दिया मैंने। लो टू मीडियम फ्लेम पर दूध को अच्छे से उबलने देंगे और हाँ, बीच बीच में इसे चलाते भी रहेंगे ताकि दूध जो है तले में चिपके नहीं। तो जब तक हमारा दूध उबलती है तब तक यहाँ पर छोटा सा काम और कर लेते हैं। एक छोटी सी कटोरी मैंने यहाँ पर ले लिया है 1/3 कप दूध और इसमें मैंने डाल दिया है 2 tablespoon custard powder. Custard powder को अच्छे से पहले हम मिक्स कर लेंगे। दूध हमें बिल्कुल नॉर्मल लेना है, न ठंडा न गर्म। तो इस तरीके से मिक्स करने से क्या होगा, इसमें गुठलियाँ लम्स नहीं पड़ेगी और अच्छे से ये मिक्स हो जाएगी। तो ये कस्टर्ड मिल्क जो है तैयार हो गया है। और इधर देखिए दूध भी उबल कर रेडी हो गया है। तो दूध काफ़ी अच्छे से खौल गई है। तो अब हम इसमें मिठास के लिए डालेंगे चीनी। तो आधा कप मैंने यहाँ पर चीनी लिया है। चीनी की मात्रा आप कम ज़्यादा भी कर सकते हैं, आप अपने टेस्ट के अकॉर्डिंग। अगर मीठा पसंद करते हैं तो थोड़ी मात्रा बढ़ा लें, कम पसंद करते हैं तो थोड़ी कम कर दें। और हाँ, चीनी थोड़ी पानी भी छोड़ती है, तो दूध में जब चीनी अच्छे से घुल जाए तो थोड़ी देर जो है दूध को और पकने देंगे। जब अच्छे से पक जाएगी तो तब हम क्या करेंगे, इसमें हम custard जो मिल्क है उसे हम ऐड करेंगे। और एक बार में ऐड नहीं करेंगे, थोड़ा थोड़ा डालेंगे, थोड़ा थोड़ा ऐड करना है आपको। इस तरीके से डालते जाना है और मिक्स करते जाना है ताकि इसमें लम्स ना पड़े, गुठलियाँ ना पड़े, अच्छे से ये मिक्स हो जाए। तो यहाँ पर मैंने सारा कस्टर्ड मिल्क जो है डाल दिया है और अच्छे से मैंने मिक्स कर लिया है। तो इसे कम से कम 8 मिनट के लिए आप इसे लो टू मीडियम फ्लेम पर कस्टर्ड मिल्क को अच्छे से पका लीजिएगा, क्योंकि कस्टर्ड पाउडर जो है वो भी अच्छे से पकना चाहिए दूध में। तो यहाँ पर ये अच्छे से पक चुका है। तो अब हम क्या करेंगे, फ्लेम को यहाँ पर ऑफ कर देंगे और इसे ठंडा होने देंगे। तो चलिए ब्रेड कस्टर्ड के लिए तो कस्टर्ड रेडी हो गया है और अब हमें चाहिए यहाँ पर ब्रेड। तो यहाँ पर लिया है मैंने ब्राउन ब्रेड। ब्राउन ब्रेड की जगह आप वाइट ब्रेड भी ले सकते हैं। और बस करना ये है कि आपको इस तरीके से स्क्वायर पीसेस में कट कर लेना है। तो एक ब्रेड को मैंने 4 पीसेस में कट कर लिया है। और ऐसा नहीं कि स्क्वायर में ही कट करना है, जो भी आपको शेप पसंद हो आप अपने मन मुताबिक शेप में आप इसे कट कर सकते हैं।
तो यहाँ पर सारे ब्रेड को मैंने जो है कट कर लिया है और अब इसे करना है डीप फ्राई। तो यहाँ पर मैंने जो है लो टू मीडियम फ्लेम पर डीप फ्राई मैंने जो है करने के लिए इसमें डाल दिया है। और यहाँ पर फ्राई करने के लिए मैंने जो है ऑयल का इस्तेमाल किया है, रिफाइंड ऑयल का। आप चाहें तो इसकी जगह पे घी भी डाल सकते हैं, घी में भी डीप फ्राई कर सकते हैं, जो भी आपको पसंद हो। और ध्यान रहे लो टू मीडियम फ्लेम रखेंगे और इसे बिल्कुल भी छोड़ना नहीं है, क्योंकि ब्रेड जो है बहुत ही जल्दी डार्क हो जाता है इसका कलर और इसको डीप फ्राई करने में टाइम बिल्कुल भी नहीं लगता है। तो बस फटाफट ये देखिए एक बैच हमारा डीप फ्राई हो चुका है। तो इसका जो एक्स्ट्रा ऑयल है इस तरीके से निकाल लेंगे और बहुत ही क्रंची हो जाता है ये डीप फ्राई करने के बाद, बिल्कुल टोस्ट जैसा। तो बाकी के जो ब्रेड बचे हैं उसे भी मैं यहाँ पर डीप फ्राई कर ले रही हूँ। तो ये हमारा दूसरा बैच भी रेडी हो गया, मतलब सारा ब्रेड हमारा रेडी हो गया है डीप फ्राई होकर। अब चलिए अब आती है सर्व करने की बारी। तो सर्व करने के लिए custard हमारा बिल्कुल ठंडा हो गया है और अब हम इसे क्या करेंगे, सर्विंग प्लेट में सबसे पहले custard को डालेंगे और उसके बाद यहाँ पर जो ब्रेड है उसको इस तरीके से अरेंज कर लेंगे। आप जैसे चाहे आप इसे सर्व कर सकते हैं, बस आपको पूरा custard से इसको ढक देना है ताकि ये custard को थोड़ा एब्जॉर्ब कर ले। तुरंत अगर आपको खाना है तो दूध में डालकर ब्रेड को पहले नॉर्मल दूध में डाल लेंगे, उसके बाद इस तरीके से सर्व करेंगे। अगर आपके पास टाइम है, बाद में खाना चाहते हैं तो 1 घंटे के लिए इस तरीके से पूरा custard से ढककर आप इसे फ्रिज में रख दीजिए 1 घंटे के लिए और उसके बाद इंजॉय कीजिए, बहुत ही अच्छा इसका टेस्ट आएगा। तो अच्छे से मैंने इसे जो है custard इस पर डाल दिया है और इस पर मैं डाल दे रही हूँ थोड़ी सी सिल्वर लीव्स सजावट के लिए और थोड़ी सी यहाँ पर मैं डाल दूँगी बादाम और पिस्ता के कतरन। आप चाहें तो custard में भी ड्राई फ्रूट डाल सकते हैं, पर वहाँ पर मैंने custard को प्लेन रखा था तो अभी मैं इसमें डाल दे रही हूँ सजावट के लिए। और इसका टेस्ट जो है बहुत ही अच्छा होता है। और 2 in 1 मैंने इसीलिए कहा था इस रेसिपी को क्योंकि इसमें जो है custard के साथ साथ आपको मालपुए वाली टेस्ट इसमें आपको मिलने वाली है। बहुत ही अच्छी सी रेसिपी है और बहुत झटपट बनने वाली रेसिपी है, सबको बहुत ही पसंद आएंगे। तो चलिए दोस्तों, कब आप इसे ट्राई कर रहे हैं, I hope कि आपको आज की ये रेसिपी बहुत पसंद आई होगी। तो प्लीज़ लाइक कीजिएगा, शेयर कीजिएगा, चैनल पे न्यू है तो सब्सक्राइब कर लीजिएगा। चलिए फिर मिलती हूँ आपसे एक नई रेसिपी के साथ। तब तक के लिए आप अपना ख्याल रखिएगा, खुश रहिएगा। जय हिंद, जय भारत।